Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 7th of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 7 नवंबर 2021 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऐसा क्यों? क्योंकि संडे में हम लोग करते हैं रिविजन। हमने पिछले सप्ताह जो भी पढ़ा है, पिछले मंडे से लेकर सैटरडे तक जितना भी कुछ यहाँ पे करंट अफेयर के इशू आए हैं, जितना भी कुछ हमने कवर किया है, सबका एक कंपाइलेशन हम लोग कवर करेंगे आज के इस वीडियो में। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हमने देखा पिछले तीन चार दिन से लगातार बहुत सारे फेस्टिवल्स चल रहे हैं और बहुत सारे लोगों के जो करंट अफेयर हैं वो छूट चुके हैं। बहुत सारे मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं इंस्टाग्राम पर और भी बहुत सारी जगह पर कि हमारा जो करंट अफेयर है काफ़ी सारा छूट चुका है। तो कोई बात नहीं, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, यहाँ पर आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा। इस वीडियो में हम लोग पिछले सप्ताह के सारे करंट इशूज़ को एक तरीके से ओवरव्यू करने वाले हैं। तो बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, चाहो तो आप लोग मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय the way, दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ जैसा कि मैं हर बार बोलता हूं, यहाँ तक पहुंच गए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग लाइक करते हो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। तो अगेन आज का भी टारगेट हमेशा की तरह हमने वन के प्लस लाइक का रखा है और डेली बेसिस पर आप लोग यहाँ पर इस टारगेट को पहुँचा ही देते हो, इस टारगेट को अचीव करवा ही देते हो। हाँ, एक चीज़ और बता दूं कि आज का जो ये वीडियो है इसका पीडीएफ आज नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि होगा क्या, ये सारे पीडीएफ ऑलरेडी आपको मिल चुके हैं, क्योंकि डेली बेसिस पर जो भी करंट अफेयर हमने डिस्कस करे हैं उन्हीं के पीडीएफ को मैं कंपाइल करके यहाँ पर एक पीडीएफ बना रहा हूँ जो कि आपको मंथ के एंड में मिल जाएगा। मतलब कि ये पीडीएफ आपको कब मिलेगा? नवंबर के महीने में, ठीक है, नवंबर के महीने में, मतलब कि जो नवंबर का कंपाइलेशन है वो सब कुछ यहाँ पर मैंने प्रोवाइड करवा दिया है। अब यहाँ पर जैसे ही हम लोग का नेक्स्ट मंथ स्टार्ट होगा उसके स्टार्टिंग में आपको पूरे महीने का कंपाइलेशन भी मिल जाएगा, ठीक है। डेली बेसिस पर भी आपको मिल चुका है, प्लस मंथली कंपाइलेशन भी आपको मिल जाने वाला है। तो बढ़ते हैं आगे और फटाफट स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को। नाउ ये जो सबसे पहला आर्टिकल है वो बात करता है India military dependence on Russian equipments. मतलब आज के टाइम पर जो भारत की मिलिट्री है वो कितना ज़्यादा डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर। हम लोग रशिया से अलग अलग डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेज करते हैं, हमारे एयरफोर्स के लिए, नेवी के लिए, हर तरीके से हम लोग काफ़ी हद तक डिपेंडेंट है। तो इसको लेकर ये आर्टिकल पब्लिश हुआ था। लेकिन अभी तक मैं क्या बोल रहा हूँ, अब तक मैं बोल रहा हूँ कि हम लोग डिपेंडेंट हैं, लेकिन ये जो डिपेंडेंसी है ये रेगुलरली कम हो रही है, ये भी यहाँ पर बताया गया है। और एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है और उस रिपोर्ट के अंदर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं कि जो रशियन मेड डिफेंस इक्विपमेंट्स है उसके ऊपर भारत काफ़ी डिपेंडेंट है, लेकिन आज के टाइम पर यह डिपेंडेंसी काफ़ी कम होती हुई नजर आ रही है। उसके पीछे का एक रीज़न तो आपको मालूम ही है, हम लोग आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ रहे हैं, हम लोग अपने प्रोडक्ट के ऊपर खुद काम करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने कंट्री के अंदर डिफेंस इक्विपमेंट्स को हम लोग बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा रीज़न आपको ये देखने को मिलेगा कि आज के टाइम पर हम लोगों को खतरा है यूएस के कार्ड्स सैंक्शंस के, यूएस के पास जो एक कार्डसा सैंक्शन है, उस सैंक्शन की फुल फॉर्म है countering America adversary through sanctions act. अब इसका मतलब क्या है, क्योंकि आज के टाइम पर हमने क्या किया है, रशिया से हमने एस फोर हंड्रेड सिस्टम को परचेज किया है। अब ये एस फोर हंड्रेड सिस्टम इस महीने के एंड में या फिर अगले महीने तक हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पर डर यह है कि कहीं ना कहीं यूएस हमारे ऊपर ये कार्डसा के सैंक्शंस ना लगा दे, क्योंकि यहाँ पर जो भी कंट्री रशिया के साथ डिफेंस इक्विपमेंट्स को लेकर ट्रेड करती है, या फिर जैसे यहाँ पर कोई भी कंट्री एस फोर हंड्रेड सिस्टम को खरीदती है रशिया से या फिर और कोई प्रोडक्ट खरीदती है, तो उसके ऊपर यूएस यहाँ पर सैंक्शंस लगा देता है, ऐसा हम लोगों ने देखा है। तो इंडिया को भी कहीं ना कहीं खतरा देखने को मिलेगा। इसकी वजह से भी जो इंडिया की डिपेंडेंसी है रशिया के ऊपर वो थोड़ी सी कम हुई है, ये यहाँ पे बताया गया है। लेकिन फिर भी अगर आप ओवरऑल इंडिया और रशिया के मिलिट्री रिलेशंस देखोगे तो अपने आप में बहुत ज़्यादा बड़े रिलेशंस हैं। अपने आप में आप देख पाओगे कि हमारे कंट्री के अंदर जितने भी हमारे फोर्सेस हैं वो ज़्यादातर रशियन डिफेंस इक्विपमेंट्स का यूज़ कर रही हैं। अब एक रिपोर्ट आती है, कौन सी रिपोर्ट आती है, सिपरी की, ठीक है, इसके बारे में आपको मालूम होगा। इसकी फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute. लगभग 2010 से क्या है कि रशिया लगातार एक बहुत बड़ा सोर्स बना हुआ है भारत के इंपोर्ट्स के लिए, ऐसा इस रिपोर्ट ने बताया। मतलब एक आप कह सकते हो 2010 से हम लोग रेगुलरली रशिया से डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेज कर रहे हैं, उससे डिफेंस इक्विपमेंट्स को लेकर इंपोर्ट कर रहे हैं। तो अपने आप में रशिया एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब हम लोग एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। सबसे पहली बात, रशिया और इंडिया के रिलेशंस, खासकर डिफेंस रिलेशंस कहां पर स्टैंड करते हैं। सबसे पहली चीज, रशिया और इंडिया के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, उसका नाम क्या है, उसका नाम है इंद्रो एक्सरसाइज। इसके बारे में आप लोगों को ध्यान देना है। देन उसके बाद आज के टाइम पर आप देख पाओगे रशिया काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग को एक्सपोर्ट करता है, ठीक है, हम लोग को बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएबल जो डिफेंस इक्विपमेंट है उसको एक्सपोर्ट करता है। हालांकि हम लोग यूएस से भी बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स को खरीदते हैं, लेकिन कुछ ज़्यादा हाई प्रोडक्ट्स नहीं खरीद पाते हैं, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान देना है। अब यहाँ पर आप देख पाओगे यूएस आज के टाइम पर हम लोग को प्रोवाइड करवाता है, जैसे कि सी वन थर्टी जे हो गया, सुपर हरक्यूल्स हो गया, ऐसे अलग अलग डिफेंस इक्विपमेंट देता है। लेकिन यहाँ पर कुछ ज़्यादा हाई एंड टेक्नोलॉजी नहीं है। जो हाई एंड टेक्नोलॉजी है वो हमें रशिया देता है। रशिया से हम लोगों ने ब्रह्मोस को खरीदा है, आपको मालूम होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने रशिया से S four hundred anti missile system को परचेज किया है। ये आप देख पाओगे, ये ऊपर ब्रह्मोस मिसाइल आपको देखने को मिलेगा और नीचे यहाँ पर ये एस फोर हंड्रेड ये है पूरा सिस्टम, तो इसको हमने परचेज किया है। तो ये पूरी की पूरी चीज़ें आप लोग देख पाओगे, काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग आज के टाइम पर रशिया से परचेज कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है। बात करते हैं आर्मी कॉर्पोरेशन सॉरी कॉपरेशन की। आर्मी आज के टाइम पर भारत की आर्मी के पास जो भी ज़्यादातर इक्विपमेंट्स हैं वो रशिया बेस्ड इक्विपमेंट्स है या फिर रशिया ने बनाए हुए हैं, उसको हमने खरीदा है। जैसे कि हमारे पास बहुत सारे आज के टाइम पर बैटल टैंक है, ठीक है, जैसे Russian T seventy two M one tank है, टी नाइन्टी एस टैंक है, इसमें यहाँ पर रशियन जो इन्वॉल्वमेंट है वो 66% तक है, यहाँ पर 30% तक है। तो मतलब कहीं ना कहीं रशिया का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। और आज के टाइम पर हम लोग फोकस कर रहे हैं कि रशिया से हम लोग A K one zero three rifles को लेकर निगोशिएशन करें।
इसको लेकर बातचीत करें और इसको एक मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंदर लेकर आएँ। उसके बाद ये हमने बात करी नेवी की कि नेवी के अंदर बहुत सारे टैंक्स वगैरह हमने किससे रशिया से परचेज कर रखे हैं। अब बात करते हैं, सॉरी हमने आर्मी की बात की थी, अब बात करते हैं नेवी की। तो नेवी में भी यहाँ पर हम लोगों ने जो बहुत बड़े बड़े जहाज हैं, इंडिया नेवल शिप है जैसे विक्रमादित्य हो गया, इसको भी हमने यहाँ पर रशिया से लिया है। प्लस और भी बहुत सारे रशियन तलवार क्लास के फ्रीगेट्स हो गए, वो हमने रशिया से परचेज करे हैं। फ्रीगेट्स मतलब छोटे से जहाज होते हैं और इनमें भी काफ़ी सारे वेपन्स लगे होते हैं। ये भी यहाँ पर एक तरीके से वॉरशिप कहलाता है, युद्ध में लड़ना लड़ने में मदद करता है। उसके बाद अब एयरफोर्स की बात करें तो एयरफोर्स में भी हमने बहुत सारे प्लेन्स को परचेज कर रखा है। फॉर एग्जांपल इंडिया के पास एयरफोर्स डबल सिक्स सेवन plane है, वो भी हमने रशिया से लिया है, 71% तक रशियन ओरिजिन है। देन उसके बाद सू थर्टी सुखोई हो गया, मिग ट्वेंटी वन एस हो गया, मिग ट्वेंटी नाइन हो गया। तो कहीं ना कहीं इसमें भी रशिया का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा है। उसका ब्रह्मोस मिसाइल हो गया, ब्रह्मोस मिसाइल को भी हम लोग ने रशिया से परचेज किया है। S four hundred air defence system को परचेज किया है। ये सारी चीज़ आप ऑलरेडी देख चुके हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि हमने बहुत सारी मिसाइल सिस्टम को लेकर डील इंक कर दी है, मतलब कि डील हो चुकी है। लगभग 5.4 बिलियन तक डॉलर्स तक की डील हुई है मिसाइल सिस्टम को लेकर, 3 बिलियन डॉलर्स तक की डील हुई है न्यूक्लियर अटैक सबमरीन को लेकर, 2 बिलियन डॉलर्स तक की डील हुई है चार फ्रिगेट्स को लेकर। उसके बाद में यहाँ पर ये डील्स आज के टाइम पर वर्किंग में है, बहुत सारी डील्स हम लोग और करने वाले हैं। तो आप देख पाओगे कितना ज़्यादा डिपेंडेंसी हम लोग की देखने को मिलती है रशिया के ऊपर। आई होप आपको ये आर्टिकल क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, अगला आर्टिकल बात करता है पेगासस स्पाईवेयर के बारे में। तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक एक्सपर्ट कमेटी बैठाई है कि इस पेगासस स्पाईवेयर का यूज़ हुआ है या नहीं हुआ है, सरकार ने यूज़ किया है या नहीं किया है, इसको यहाँ पर एक कमेटी पड़केगी, इसके रिगार्डिंग यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करेगी। क्वेश्चन ये है कि पेगासस स्पाईवेयर आखिरकार क्या है। तो पेगासस स्पाईवेयर एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, आप लोगों को मालूम होगा। एक इस प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो कि किसी के भी फ़ोन के अंदर हम लोग डालने के बाद उसके फ़ोन से डेटा को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, उसके फ़ोन के से डेटा को निकाल सकते हैं। तो अपने आप में पेगासस स्पाईवेयर काफ़ी खतरनाक है। आप लोगों को मालूम होगा रिसेंटली यहाँ पर काफ़ी सारे खबरें निकल कर आई थी कि भारत सरकार ने इस पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है, बहुत सारे जर्नलिस्ट को यहाँ पर ट्रैक किया है, बहुत सारे जो ऑफिशियल मिनिस्टर्स है इनका डेटा निकाला है। तो इन सब चीज़ों का जो मुद्दा है वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर पूरी तरह से डिसीजन लिया। अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि हम लोग एक एक्सपर्ट कमेटी बना रहे हैं और वो एक्सपर्ट कमेटी बन चुकी है जिसका नाम है justice R V Raveendran committee. यहाँ पर आप देख पाओगे ये है जस्टिस आर वी रविंद्रन और ये जो कमेटी है इसमें अपने आप में बहुत सारे धाकड़ धाकड़ लोगों को रखा गया है। ये जो पिक्चर है ये वाला पिक्चर अलग है और ये वाला पिक्चर यहाँ से अलग है, ठीक है। अभी जो कमेटी है इस कमेटी के अंदर ये सारे मेंबर आपको देखने को मिलेंगे। ध्यान रखना ये जो रविंद्रन कमेटी है इसके अंदर एक तो यहाँ पर ये रविंद्रन साहब ही हैं, एक तरीके से एक्स जज रह चुके हैं ये। उसके बाद और भी बहुत सारे टेक्निकल कमेटी के अंदर आप देख पाओगे टेक्निकल मेंबर्स हैं, बहुत सारे अपने आप में एक्सपर्ट लोग हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे नाम है नवीन कुमार चौधरी, उसके बाद प्रभरन पी, उसके बाद अश्विन अनिल गुमास्ते और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी देखने को मिलेगा जो सब यहाँ पर इस कमेटी के अंदर हैं।
अब ये इन्वेस्टिगेट करेगी कि भारत सरकार ने क्या इस पेगासस स्पाईवेयर का वाकई में इस्तेमाल किया है या नहीं किया है। तो यह आपको देखना है। ये यहाँ पर रिकमेंडेशन दी है सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने मुद्दा उठाया राइट टू प्राइवेसी का कि देखो लोगों के पास राइट टू प्राइवेसी है। आपको मालूम होगा राइट टू प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट है। इसको फंडामेंटल राइट बनाया था 2017 में के एस पुत्तास्वामी केस के दौरान। और आज के टाइम पर अगर यहाँ पर ये स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है सरकार ने तो इससे कहीं ना कहीं लोगों का फंडामेंटल राइट का हनन हुआ है, राइट टू प्राइवेसी का वायलेशन हुआ है। अगले आर्टिकल में बात की गई थी ग्रे हनुमान लंगूर के बारे में। तो रिसेंटली यहाँ पर आप देख पाओगे कि लगभग बहुत सारे ग्रे हनुमान लंगूर्स कहाँ पे देखने को मिले, गुजरात के अंदर देखने को मिले हैं। ग्रे लंगूर्स का साइंटिफिक नेम क्या है? साइंटिफिक नेम है सैमनोपिथेकस एंटलस, इसका साइंटिफिक नेम है। इसको हम लोग हनुमान लंगूर भी बोलते हैं, क्यों? क्योंकि हिंदू गॉड हनुमान जी के नाम पर यहाँ पर बोला गया है। उसके बाद इसकी बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती हैं। ग्रे वॉश कलर का ये लंगूर देखने को मिलता है, आपको पिक्चर में देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। और उसके बाद लंबी सी पूंछ होती है इसकी। और कहाँ पे पाया जाता है तो बहुत सारे जंगलों में पाया जाता है। और खासकर अगर हम बात करें तो सवाना और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में पाया जाता है। इंडिया के अंदर भूटान में, इंडिया के अंदर तो नॉर्दर्न इंडिया में पाया जाता है, फिर इंडिया के अलावा भूटान के अंदर, नेपाल के अंदर भी ये लंगूर पाया जाता है। इसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। साइंटिफिक नेम जरूर ध्यान रखा, मैंने अभी साइंटिफिक नेम बताया है, सैमनो सैमनोपिथेकस एंटलस यहाँ पर इसका साइंटिफिक नेम है। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने एक डेटा को डिस्कस किया था कि आज के टाइम पर भारत के अंदर बहुत सारे पर्सन हैं जो कि डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं। अब हमने देखा था कि बहुत सारे लोग डिसेबल हैं, मतलब कहीं ना कहीं उनकी जो फिजिकल एक्टिविटीज़ है काफ़ी कम हो जाती है, किसी कारण की वजह से वो डिसेबल हो चुके हैं। तो इसको लेकर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था जहां पर डिसेबिलिटी का एक डेटा पब्लिश हुआ था। आज के टाइम पर भारत के अंदर लगभग 2.2 जो भारतीय पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डिसेबिलिटी से गुजर रही है, ऐसा यहाँ पर डेटा आया था। और इसी के साथ मैंने आप लोगों को बताया था कि लगभग थर्ड दिसंबर को हम लोग international day of person with disabilities के तौर पर ऑब्जर्व भी करते हैं। आज के टाइम पर भारत के अंदर बहुत सारे डिसेबल पर्सन है जिन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स जूझ प्रॉब्लम से जूझना पड़ता है, प्रॉब्लम्स देखनी पड़ती हैं। सबसे पहला डिस्क्रिमिनेशन, उनके प्रति भेदभाव होता है, एक तरीके से जो इक्वालिटी है वो नहीं मिल पाती है, खासकर एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट के मामले में उनको इक्वालिटी नहीं मिल पाती है। जो भी विमेंस काफ़ी सारी डिसेबल होती हैं उनके प्रति भी बहुत सारा जेंडर बेस्ड वायलेंस देखने को मिलता है। हेल्थ के पर्सपेक्टिव से मामले में बात करें तो बहुत सारे जो डिसेबल पर्सन है वो प्रिवेंटेबल हैं, उनको सही किया जा सकता है। लेकिन होता क्या है, यहाँ पर हमारे पास ज़्यादा चीज़ें अच्छी अवेलेबल है नहीं। हमारे यहाँ पर मलन्यूट्रिशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, कुपोषण बहुत ज़्यादा है, एक्सीडेंटल इंजरीज ज़्यादातर देखने को मिल जाती हैं, इसकी वजह से और भी बहुत सारी डिसेबिलिटीज़ देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर कमी है एक तरीके से जागरूकता की, लैक ऑफ अवेयरनेस है, अवेयरनेस की काफ़ी कमी है, केयर की काफ़ी कमी है, हम लोगों के पास एक अच्छा मेडिकल फैसिलिटी नहीं है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। तो इस परेशानी से भी डिसेबल पर्सन को जूझना पड़ता है। एजुकेशन के मामले में बात करें तो यहाँ पर आज के टाइम पर कोई भी स्पेशल स्कूल ज़्यादा देखने को मिलेंगे नहीं, जो भी डिसेबल पर्सन है उनके लिए, इस वजह से वो लोग आगे नहीं बढ़ पाते हैं।
एम्प्लॉयमेंट के मामले में बात करें तो डिसेबल पर्सन को एम्प्लॉयमेंट रेट भी काफ़ी हद तक कम देखने को मिलेगा, इनको एम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा कम मिलता है, मतलब रोज़गार नहीं मिल पाता है। देन उसके बाद हमारे संविधान में क्या प्रोविजन है इसको लेकर, तो जो आर्टिकल 41 है डीपीएसपी का, मतलब directive principle of state policy का आर्टिकल 41 है, वो ये बात करता है कि जो भी राज्य हैं, ठीक है, उनके पास यहाँ पर एक प्रोविज़न होना चाहिए, वो यहाँ पर एक प्रोविज़न बनाएंगे ताकि जो डिसेबल पर्सन है उनको सिक्योर किया जा सके, उनके पास जो भी राइट टू वर्क है, राइट टू एजुकेशन है, राइट टू पब्लिक असिस्टेंस है, इन सबको यहाँ पर सिक्योर किया जा सके, इन उनके राइट्स को प्रोटेक्शन दी जा सके, ये यहाँ पर फोकस रखा जाता है हमारे संविधान में भी। प्लस आज के टाइम पर भारत बहुत सारे इनिशिएटिव चला रहा है डिसेबल पर्सन को सही करने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए, उनको असिस्टेंस प्रोवाइड करवाने के लिए, जैसे कि एक प्रोग्राम है यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिफिकेशन पोर्टल, दूसरा है एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन, तीसरा है दीनदयाल डिसेबल रिहेबिलिटेशन स्कीम, चौथा है असिस्टेंस टू डिसेबल पर्सन। ये आप लोग देख पाओगे, इसको एक बार रीड कर सकते हो, पीडीएफ आपको मिल ही जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कशन किया था कृषि उड़ान 2.0 के बारे में। तो रिसेंटली जो हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं, इन्होंने यहाँ पर कृषि उड़ा, जो उड़ान है 2.0 इसको लॉन्च किया। उड़ान की फुल फॉर्म है उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया है जो किसान भाई हैं, ठीक है, किसान भाइयों का जो भी यहाँ पर क्रॉप्स होती हैं, उन क्रॉप्स को, तो जो भी हमारे फार्मर्स का जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है उस प्रोडक्शन को, यानी कि जो एग्रीकल्चर क्रॉप्स वगैरह है उसको सपोर्ट किया जाएगा। होता क्या है ना, ये एग्रीकल्चर क्रॉप्स वगैरह कहीं पर अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचाने में काफ़ी समय लग जाता है, कहीं दूर भेजना है उस सामान को तो एक दिन से ज़्यादा लग जाता है, और उसी बीच में यहाँ पर वो क्रॉप्स ख़राब सी होने लगती है। तो यहाँ पर ये जो प्रोग्राम है, ये कृषि उड़े देश का आम नागरिक करके यहाँ पर ये जो उड़ान 2.0 को लॉन्च किया गया है, ये हमारे जो फार्मर्स हैं इनको सपोर्ट करेगा, इनके क्रॉप्स को एक्सपोर्ट किया जाएगा। प्लस जहाँ पर भी डेस्टिनेशन होगा, जहाँ पर भी क्रॉप्स को पहुँचाना होगा वहाँ पे पहुँचाया जाएगा। पहले एक दिन लग रहा था, नाउ अब एक घंटे के अंदर अंदर यहाँ पर उनकी क्रॉप्स को पहुँचा दिया जाएगा। इससे फार्मर्स को और ज़्यादा बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा। प्लस यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा चार्जेस फार्मर्स की तरफ से जाएंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो फाइनेंशियल असिस्टेंस वगैरह है वो सब यहाँ पे गवर्नमेंट प्रोवाइड करवाएगी, ऐसा बताया गया है। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए उड़ान डे को हम लोग ऑब्जर्व करेंगे इक्कीस अक्टूबर को। तो आपको ध्यान रखना है 21 अक्टूबर को उड़ान डे को भी ऑब्जर्व किया जाता है। तो इस पूरे स्कीम के अंदर लगभग 53 एयरपोर्ट को कृषि उड़ान स्कीम के अंदर डाला गया है, इनको कवर किया जाएगा 53 एयरपोर्ट्स को। पहले एक दिन के अंदर यहाँ पर पूरा का पूरा डिलीवरी हुआ करती थी, नाउ अब एक घंटे के अंदर यहाँ पर ये डिलीवरी हो जाएगी, ऐसा बताया जा रहा है। और यहाँ पर जो किसान का बहुत सारा प्रोडक्ट वेस्ट हो जाता था, बहुत सारा प्रोडक्ट बर्बाद हो जाता था, नाउ अब वो प्रोडक्ट बर्बाद नहीं होगा, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। इसके ये फायदे देखने को मिलेंगे। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। बेनिफिट्स क्या होगा, काफ़ी हद तक ग्रोथ देखने को मिलेगी, जो फूड वेस्टेज है वो कम होगा। इसी प्रकार से किसान भाइयों को सपोर्ट करने के लिए भारत सरकार और भी बहुत सारी स्कीम्स चलाती है। यहाँ पर आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा, इन सिर्फ स्कीम्स के नाम नाम आप लोग देख सकते हो वीडियो को पॉज करके, ठीक है। अब मैं ज़्यादातर हर एक चीज़ यहाँ पर बोलने लगूंगा, जैसे स्कीम्स के नाम बोलने लगूंगा तो ऑब्वियसली यहाँ पर टाइम ज़्यादा कंज्यूम करेगा और हमारी सारी चीज़ें कवर एकदम से नहीं हो पाएंगी। अगले आर्टिकल में हमने बात की थी economic adviser council to the prime minister को लेकर। यह आर्टिकल चर्चा में था क्योंकि हाल ही में सरकार ने रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया है economic advisory council to the prime minister को। किसके लीडरशिप में? डॉक्टर विवेक देबरॉय के लीडरशिप में यहाँ पर इसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आखिरकार ये economic adviser council to the prime minister होते कौन है? ये एक तरीके से non constitutional non statutory independent body है जिसको बनाया गया है ताकि यहाँ पर कुछ एडवाइस दी जा सके इकोनॉमिक और रिलेटेड इश्यूज को देखते हुए सरकार को, मतलब हमारी गवर्नमेंट को। स्पेसिफिकली बात करें तो प्राइम मिनिस्टर को, हमारे प्रधानमंत्री को कुछ एडवाइस दी जा सके, इकोनॉमिक के रिगार्डिंग कुछ एडवाइस दी जा सके, महंगाई के रिगार्डिंग, माइक्रो फाइनेंस, इंडस्ट्रियल आउटपुट, तो इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग कुछ एडवाइस देने के लिए यहाँ पर ये व्यक्ति होता है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, क्या कौन होता है इकोनॉमिक एडवाइजर काउंसिल या फिर इकोनॉमिक एडवाइजरी कौन होता है। ये एडवाइजर वो होता है जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस देता है, ठीक है, बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर। नाउ अभी तक हमने जितने भी आर्टिकल डिस्कस करे हैं इनको आप लोग एक बार रिवाइज कर सकते हो इस क्विज को सॉल्व करके। वीडियो को पॉज करो और यहाँ पर फटाफट इस क्विज को सॉल्व कर डालो और नीचे कमेंट सेक्शन में, ठीक है, इसके की आंसर्स मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिए हैं, लेकिन कोशिश करना कि इन आंसर को आप लोग ना देखो। अगला अगला यहाँ पर हम बात करते हैं, अगले आर्टिकल बात करेगा यूएस काटसा और रशिया के एस फोर हंड्रेड सिस्टम के बारे में। तो आप लोगों को मालूम होगा यूएस के काटसा के बारे में मैंने भी आप लोगों को सबसे पहले आर्टिकल में बताया था। यूएस का एक सैंक्शन है कार्ड्स सैंक्शन, जिसको बोलते हैं countering America's adversaries through sanctions act. यहाँ पर टेंशन यह है कि भारत के ऊपर वो सैंक्शन लग सकते हैं क्योंकि भारत आज के टाइम पर रशिया से S four hundred missile system purchase कर रहा है। भारत ने एस फोर हंड्रेड सिस्टम की जो ये डील है ये रशिया से करी थी 2018 में, लगभग 5.43 बिलियन डॉलर्स की ये डील थी, ठीक है। आज के टाइम पर नवंबर 2021 तक हम लोग इस डिफेंस सिस्टम को ले पाएंगे, हमारे कंट्री में वो डिफेंस सिस्टम आ जाएगा ऐसा बताया जा रहा है। लेकिन डर यह है कि यूएस के पास ये कार्ड्स सैंक्शंस है, तो इससे काफ़ी हद तक खतरा पैदा होता हुआ नजर आएगा। आज के टाइम पर कार्ड्स सैंक्शंस कैसे काम करता है मैंने अभी आप लोगों को बिल्कुल स्टार्टिंग में सबसे पहले आर्टिकल में बताया है, तो यहाँ पर दोबारा से आर्टिकल को कवर करना कोई फायदेमंद नहीं लगेगा, ठीक है। तो एस फोर हंड्रेड सिस्टम कौन सा है, तो रशिया का ये है एस फोर हंड्रेड सिस्टम, आप लोग देख पाओगे, मैंने भी आप लोग को इसके बारे में भी बताया था, ठीक है। उसके बाद ये आप देख पाओगे ये भी एस फोर हंड्रेड सिस्टम का ही पिक्चर है। ये एक तरीके से बहुत सारी मिसाइल्स को टैकल कर सकता है, ठीक है। एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो जो ड्रोन्स होते हैं, ड्रोन्स के बाद बलिस्टिक मिसाइल होते हैं, क्रूज मिसाइल होते हैं, सबको टैकल कर सकता है, सबको रोक सकता है। तो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिस्टम है ये एस फोर हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पर इसकी पिक्चर दोबारा से देख सकते हो, ये एस फोर हंड्रेड है, ऊपर ब्रह्मोस मिसाइल, ये भी हम लोगों ने रशिया से ही परचेस किया है।
अब क्वेश्चन ये है, भारत के लिए क्या सिग्निफिकेंस है? देखो भारत के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, इंडिया और यूएस के डिफेंस रिलेशंस कहाँ पर स्टैंड करते हैं। देखो भारत के ऊपर अगर यूएस के कार्ड से सैंक्शंस लगते हैं तो इससे रिलेशन काफ़ी खराब होंगे, लेकिन अगर हम बात करें आज के टाइम पर तो भारत और यूएस के दोनों के डिफेंस के रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। बहुत टाइम पहले से हम लोगों ने बहुत ज़्यादा अच्छे डिफेंस पार्टनर बन चुके हैं। हम लोगों ने आज के टाइम पर बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ को परचेज किया है अमेरिका से, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों ने बहुत सारे एग्रीमेंट्स को साइन किया है अमेरिका के साथ। वो एग्रीमेंट है बेका, जेसोमिया, लेमुआ, कोमकासा। अगर इन एग्रीमेंट के बारे में डिटेल में जानना है, और डिटेल में आप लोगों को जानना ही चाहिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स हैं ये सारे। ये सारे एग्रीमेंट बात ये करते हैं कि भारत और यूएसए किस प्रकार से अपने डिफेंस को साथ में कोऑपरेट करके काम करेंगे। तो इस एग्रीमेंट के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग जाकर डायरेक्टली यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, व्हाट इज़ बेका लेमुआ करके सर्च कर लेना, बाय Deepak Yadav Education आगे डाल देना, आपको ये वीडियो मिल जाएगा। इस वीडियो को देख लेना और इस वीडियो में आपको सब क्लियर हो जाएगा कि बेका क्या है, लेमुआ क्या है, जी सोमिया क्या है और कोमकासा क्या है, ठीक है। आज के टाइम पर भारत ने भी बहुत सारे मिलिट्री इक्विपमेंट्स को परचेस किया है यूएस के साथ। हम लोगों ने रशिया से भी परचेस किए हैं, रशिया के साथ साथ यूएस से भी बहुत सारे इक्विपमेंट्स को परचेस किए हैं, जैसे कि इंडियन एयरफोर्स का सी सेवेंटीन हैवी लिफ्टर हो गया, ये यूएस का है। अपाची अटैक हेलीकॉप्टर्स हो गए, जिसका पिक्चर आप लोग नीचे देख पा रहे होंगे, ये भी यूएस से परचेस किया हुआ है। उसी प्रकार से बहुत सारे और भी ऑपरेशनल एयरक्राफ्ट हैं जो कि हमने यूएस से परचेस किए हैं। उसके बाद यूएस के साथ हमारी एक डिफेंस एक्सरसाइज होती है, एक नहीं तीन एक्सरसाइज अलग अलग होती हैं। आप देख पाओगे एक मालाबार एक्सरसाइज होती है, मालाबार के अंदर यूएस के अलावा यहाँ पर भारत होगा, भारत के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया और जापान भी होगा, जिसको हम लोग बोलते हैं क्वाड ग्रुप, ठीक है। उसके बाद युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज होती है यूएस और भारत के आर्मी के बीच में। देन उसके बाद कोप इंडिया होती है यूएस और भारत के एयरफोर्स के बीच में। वज्र प्रहार होता है दोनों की स्पेशल फोर्सेस के बीच में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। अगले आर्टिकल पाएंगे, यहाँ पे बात की गई है रीनेगोशिएशन ऑफ बीटीआई है, ठीक है, बायलैटरल ट्रेड इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट अग्रीमेंट के बारे में। तो इंडिया और यूरोपियन यूनियन ने अभी यहाँ पर बातचीत करी है इस इन्वेस्टमेंट अग्रीमेंट को लेकर। तो हाल ही में जो हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, इनका कहना यह है कि हम यूरोपियन यूनियन के साथ जो ट्रेड एग्रीमेंट है उसको वापस से चालू करेंगे, क्योंकि 2013 के बाद ये जो व्यापार है वो यूरोपियन यूनियन के साथ सही से हो नहीं पाया है, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है। ये यूरोपियन यूनियन वाली कंट्रीज आप लोगों को ये दिख रही होंगी, ये आप लोग देख पा रहे होंगे, सारी डार्क ब्लू कलर की ये सारी यूरोपियन कंट्रीज हैं, ये आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। अब हम लोग इस ट्रेड इन्वेस्टमेंट अग्रीमेंट के बारे में बात करें, इसका बैकग्राउंड क्या है। तो भारत और यूरोपियन यूनियन दोनों ने मिलकर यहाँ पर एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को लॉन्च किया था बहुत पहले ही, ठीक है। अब यहाँ पर इस फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को आगे बढ़ाया जाएगा। अब इस अग्रीमेंट के अंदर हम दोनों कंट्रीज, एक तरीके से यूरोपियन यूनियन के अंदर बहुत सारी कंट्रीज आती हैं, तो दोनों ही यहाँ पर कंट्रीज मैं बोल देता हूँ, तो यूरोपियन यूनियन और भारत मिलकर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर काम करेंगे, जो फ्रीली है उस वो ट्रेड किया जाएगा। प्लस यहाँ पर जो बायलैटरल ट्रेड इन्वेस्टमेंट अग्रीमेंट है, इसमें क्या होगा, इंडिया और यूरोपियन यूनियन दोनों मिलकर अपने व्यापार को प्रमोट करेंगे, ठीक है। बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं, उन रिस्ट्रिक्शंस को हटाया जाएगा और व्यापार को बढ़ाया जाएगा।
आज के टाइम पर चैलेंजेस क्या हो सकते हैं? तो चैलेंजेस ये है कि भारत आज के टाइम पर आत्मनिर्भर भारत की तरफ फोकस कर रहा है, आत्मनिर्भर भारत मिशन की तरफ फोकस कर रहा है, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। अदरवाइज यहाँ पर कोई ऐसी चीज़ नहीं है, दोनों के रिलेशंस काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ते हुए नजर आएंगे। इंपॉर्टेंस यही निकल कर आएगा कि इसके बदले में जो यूरोपियन यूनियन है वो भारत को सपोर्ट करेगा। बहुत सारी कंपनीज जो आज के टाइम पर यूरोपियन यूनियन कंपनीज हैं वो चाइना के अंदर काम कर रही हैं, वो चाइना से निकलकर भारत के अंदर आएंगी, भारत के अंदर इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाएगा, इसका फ़ायदा ये होगा। प्लस हम लोगों ने बात की है कि हम लोग इंडिया और यूरोपियन यूनियन की कनेक्टिविटी को भी बढ़ाएंगे, ठीक है। फिजिकल कनेक्टिविटी के साथ साथ हम लोग और भी मामलों में कनेक्ट करेंगे, पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी, ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, साइंस और टेक्नोलॉजी के मामले में हम लोग कनेक्ट करेंगे एक दूसरे को। अब जब कनेक्टिविटी बढ़ेगी तो इससे जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसको टैकल किया जा सकता है, इससे इस, इसको एक तरीके से इससे लड़ा जा सकता है। तो एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट रखा गया है। I hope आपको क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है मुल्ला पेरियार डैम डिस्प्यूट के बारे में। आपको मालूम होगा हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक सुपरवाइजरी कमेटी को डायरेक्ट किया है कि आप ये जो कमेटी है ये आप डिसीजन लो कि क्या रखना है इस डैम के मैक्सिमम वाटर लेवल को, तो इस कमेटी को यहाँ पर ये बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे, मैं आपको समझाता हूँ क्या मुद्दा क्या है। तो ये डैम जो आप देख पा रहे हो ये मुल्ला पेरियार डैम, ये कहाँ पर है? केरला के अंदर ये डैम आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ध्यान से सुनते चलना, ये डैम केरला के अंदर स्थित है, लेकिन इस डैम को चलाता कौन है, इसका पानी कौन यूज कर सकता है? अब आप कहोगे केरला ही यूज कर सकता होगा, नहीं, यहाँ पर तमिलनाडु इस पूरे डैम को ऑपरेट करता है। इसके पानी का ऊपर जो भी कंट्रोल है वो सब तमिलनाडु का है, तमिलनाडु यहाँ पर इसको पूरी तरह से इस्तेमाल करता है। अब आप कहोगे इसके पीछे का रीज़न क्या है, ये इतिहास क्या है? ये इतिहास समझाऊंगा मैं अभी आपको, एक मिनट रुक जाओ बस। यहाँ पर हुआ क्या था, बहुत साल पहले, लगभग आप कह सकते हो 1895 के आसपास की बात है, उस समय ब्रिटिशर्स का ही राज हुआ करता था। ब्रिटिश ने क्या करा, ये मुल्ला पेरियार डैम को बनाया केरला के अंदर और इस डैम को लीज पर दे दिया, रेंट पर दे दिया, किसको? तमिलनाडु को, ठीक है। ये रेंट तमिलनाडु को रेंट पर दे दिया गया तमिलनाडु को कितने साल के लिए? ट्रिपल नाइन ईयर्स के लिए, नाइन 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 ईयर्स के लिए यहाँ पर जो डैम है ये तमिलनाडु को दे दिया गया कि आप चलाओ इस डैम को, आप यूज करो इसका पानी को, ठीक है। तो अब डैम ये लगभग बहुत पुराना हो चुका है, ठीक है, आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा, सौ सालों से ज़्यादा पुराना हो चुका है और डैम काफ़ी कमज़ोर हो चुका है, चटक सा गया है, दरारें आ चुकी हैं। तो केरला यहाँ पर बोलता यह है कि भाई ये जो डैम है इसका पानी कम कर लो यार, ठीक है, अगर डैम पे पानी बढ़ जाएगा कहीं डैम टूट ना जाएगा, टूट गया ना तो केरला का जो इदुक्की डिस्ट्रिक्ट है, बस नीचे ही यहाँ पर इदुक्की डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा, वो सब बह जाएगा। और पहले ही लोग काफ़ी सारे फ्लड के क्राइसिस से जूझ चुके हैं, हम नहीं चाहते दोबारा से ऐसे ही क्राइसिस देखने को मिले। लेकिन तमिलनाडु क्या कहता है, नहीं हम लोग यहाँ पर इसको मैनेज नहीं करेंगे, अगर हम लोगों ने इसका पानी कम किया तो तमिलनाडु के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको पानी नहीं मिल पाएगा, ऐसा तमिलनाडु का रिस्पॉन्स आया है। अब इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने देखा, सुप्रीम कोर्ट ने देखा और बोला कि भाई आप 139 मीटर तक पानी रख लो, इससे ज़्यादा मत बढ़ाओ। तमिलनाडु बोला नहीं, हम लोग 142 मीटर तक पानी रखेंगे। तो इसी डिस्प्यूट को लेकर ये चर्चा चल रही है और इसी डिस्प्यूट को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इस कमेटी को बोला है चलो भाई आपका काम शुरू हो गया है और आप यहाँ पर वाटर लेवल को मैनेज करो कि क्या मैक्सिमम वाटर लेवल हम लोग को रखना है, ठीक है। ये जो पूरा डैम है ये मुल्ला पेरियार डैम इसको हम लोग बोलते हैं क्योंकि ये मुल्लियार और पेरियार रिवर के ऊपर बना हुआ है। मुल्लियार और पेरियार रिवर कॉन्फ्लुएंस करती है, ऐसे करके मिल रही होती है, उस एरिया पे यहाँ पर इस डैम को बनाया गया है। क्वेश्चन यह है ये पेरियार रिवर क्या है, क्योंकि आपसे क्वेश्चन बन सकता है। तो पेरियार रिवर एक सबसे लंबी नदी है केरला के अंदर, लगभग 244 किलोमीटर की इसकी लेंथ है। इसको लाइफ लाइन ऑफ केरला बोला जाता है। आज के टाइम पर यह ओरिजिनेट होती है शिवागिरी हिल से, तो आपको ध्यान रखना है। इसकी बहुत सारी सहायक नदियां हैं जैसे कि मुथिरापुजा, मुलयार, चेरुथोनी और पेरिंजन कुती करके यहाँ पर बहुत सारी सहायक नदियां देखने को मिलेगी। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात करेंगे ओपीवी सार्थक के बारे में। ये है एक ऑफशोर पेट्रोलिंग वेसल, ठीक है। अब यहाँ पर जो वेसल है ये क्या काम करेगा, ये हमारे समुद्र में दस्तक मारने का काम करता है, ऑफशोर पेट्रोल वेसल। तो अभी यहाँ पर ये जो सार्थक है, इस सार्थक को कमीशन किया गया हमारे एक तरीके से इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए, तो आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर ये भी काम करेगा और ये भी हम लोगों को प्रोटेक्शन देगा, जो भी हमारी मैरीटाइम बाउंड्रीज हैं वहाँ पर दस्तक मारने का काम करेगा। तो जो ओपीवी सार्थक है, अब इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में चर्चा की गई है। ये जहाज़ आपको ये दिख रहा होगा, लगभग 105 मीटर का लंबा सा शिप है, अपने आप में काफ़ी बड़ी पावर्स हैं इसकी। और यहाँ पर और भी हमारे पास बहुत सारे ओपीवी वेसल्स हैं, जिसमें से एक सार्थक भी हमारे पास आ चुका है। आपको ध्यान रखना है मेन काम क्या है, जो भी मैरीटाइम जोन्स हैं वहाँ पर एक तरीके से देखभाल करना, ठीक है, वहाँ पर निगरानी रखना, कोई स्मगलिंग ना हो या फिर कोई कोई पायरेट्स वगैरह अपना ऑपरेशन ना कर सके, कोई समुद्री डकैत वगैरह ना बढ़ावा मिले उन लोगों को, इन सब चीज़ों के ऊपर काम करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर इसके डेवलपमेंट की बात करें तो इस जहाज़ को बनाया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। आपको मालूम होगा ये भारत की यहाँ पर कंपनी है जिसने इसको बनाया है। लगभग 70% तक जो भी सामान है इसके अंदर वो यहाँ पर हमने अपने कंट्री का इस्तेमाल किया है। इस वजह से इसको हम लोग बोल रहे हैं कि आत्मनिर्भर भारत की तरफ एक बहुत बड़ा स्टेप देखने को मिलेगा। प्लस हमारे पास और भी बहुत सारे ऑफशोर पेट्रोलिंग वेसल्स हैं, जैसे कि यहाँ पर अभी सार्थक के बारे में बात की, सार्थक के अलावा जो दूसरे वेसल्स हैं वो है सजग, विग्रह, यार्ड और उसका वज्र और वरना। यहाँ पर अलग अलग आपको ये वेसल्स देखने को मिलेंगे, इसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई थी रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ और डेथ एक्ट के बारे में। तो हाल ही में जो हमारी केंद्र सरकार है उन्होंने अमेंडमेंट करने की बात की है इस एक्ट के अंदर। अब ये जो रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ और डेथ एक्ट है इसके अंदर कोई भी व्यक्ति जन्म ले रहा है तो उसका रजिस्ट्रेशन किया जाता है, कोई भी व्यक्ति की डेथ हो रही है तो उसका रजिस्ट्रेशन भी इसके अंदर किया जाता है। लेकिन हुआ हो क्या रहा था अभी तक ना, यहाँ पर इस पूरे प्रोसेस के अंदर बोला जाता था जो सारा डेटा है वो लोकल लेवल पर मेंटेन किया जाता था, ठीक है। अभी तक जो लोकल रजिस्ट्रार है उसको एक सरकार, हमारी जो राज्य सरकार अपॉइंट करती थी और वो लोकल रजिस्ट्रार सारी चीज़ों को मेंटेन करता था। लेकिन अब यहाँ पर इसके अंदर अमेंडमेंट किया गया है, अब यहाँ पर अमेंडमेंट करा जाएगा एक तरीके से और एक लोकल रजिस्ट्रार को हटाकर चीफ रजिस्ट्रार रखा जाएगा और एक बहुत बड़े लेवल पर रजिस्ट्रार होगा जो कि पूरा का पूरा पूरे राज्य का डेटा रखेगा अपने पास कि किसका जन्म हुआ है, किसकी डेथ हुई है, और उस डेटा को नेशनल लेवल के डेटा से मिला दिया जाएगा। हम लोग अपने नेशनल लेवल पर एक पूरे के पूरे बड़े से डेटा को जनरेट करेंगे, इससे काफ़ी कुछ फ़ायदा निकल कर आएगा।
जैसे कि हम लोग इस डेटा का इस्तेमाल कर सकते हैं अलग अलग एक्ट के अंदर बदलाव करने के लिए, जैसे कि और भी एक्ट हो गए, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन हो गया, जो ये सारे एक्ट हो गए, तो इसके अंदर हम लोग यहाँ पर बदलाव कर सकते हैं, ये यहाँ पे बताया गया था। उसके बाद एक रिपोर्ट आई थी G twenty climate risk atlas करके एक रिपोर्ट आई थी। इसने बताया कि जो जी ट्वेंटी कंट्रीज हैं इनके ऊपर बहुत बड़ा खतरा है आज के टाइम पर, आने वाले टाइम पर खासकर ये क्लाइमेट चेंज का बहुत बड़ा इंपैक्ट इन कंट्रीज के ऊपर पड़ सकता है। तो हाल ही में इस रिपोर्ट का नाम था G twenty climate risk atlas, ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए, पहले भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं, ठीक है। यहाँ पर बताया कि जो जी ट्वेंटी कंट्रीज है, by the way G twenty के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज है नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोगों को टाइम कर, टाइप करना है। और ये जो कंट्रीज है इनके ऊपर खतरा क्या है, सबसे पहला खतरा है हीट वेव्स का, मतलब गरम गरम हवा लगातार बढ़ती हुई चली जाएंगी ऐसा बताया गया है। प्लस यहाँ पर क्लाइमेट चेंज की वजह से इनका जीडीपी लॉस भी काफ़ी हद तक देखने को मिलेगा, इकॉनमी काफ़ी डाउन हो जाएगी इनकी। प्लस समुद्र का स्तर काफ़ी बढ़ेगा क्योंकि यहाँ पर जब टेम्परेचर गर्म होगा तो उससे क्या होगा, ग्लेशियर्स पिघलेंगे और देन उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर जो समुद्र का लेवल है, समुद्र स्तर है, वो इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा, ऐसा बताया गया है। देन उसके बाद इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, तो इंडिया के ऊपर भी काफ़ी बुरा इंपैक्ट पड़ने वाला है ऑब्वियसली, क्योंकि इंडिया भी जी ट्वेंटी का ही पार्ट है। जो हमारे अभी एमिशन है लगातार बढ़ रहे हैं, इससे टेम्परेचर बढ़ेगा, रेनफॉल बढ़ेगा और उससे इकोनॉमिक इंपैक्ट भी पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब क्लाइमेट चेंज होगा तो हम लोग अच्छे से अपनी खेती बाड़ी नहीं कर पाएंगे और आज के टाइम पर हम लोग गेहूं चावल को उगा कर ही सबसे ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा रेवेन्यू को कमा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जब हमारा एग्रीकल्चर से ग्रो नहीं हो पाएगा तो इससे राइस और वीट के अंदर भी बहुत बड़ा डिक्लाइन देखने को मिलेगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। फिर उसके बाद गर्म हवाएं इंडिया के अंदर भी बढ़ती हुई नजर आएंगी और जो एग्रीकल्चर है वो सूखा पड़ता हुआ नजर आएगा और बाढ़ वगैरह की सिचुएशन काफ़ी बढ़ जाएंगी, ऐसा बताया गया है, ठीक है। अब जितने भी आर्टिकल डिस्कस किए हैं उसके रिगार्डिंग आपको ये क्विज देखने को मिलेगा, वीडियो को पॉज करके इस क्विज को आप लोग सॉल्व कर सकते हो। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात करेंगे डिफेंस जॉइंट वर्किंग ग्रुप के बारे में। इसको जे डब्ल्यू जी कर लेना। ये जॉइंट वर्किंग ग्रुपिंग अभी यहाँ पर हुई है इंडिया और इसराइल के बीच में। अभी हमने डिस्कशन किया है, इंडिया रशिया के रिलेशन को देख लिया, इंडिया यूएस के रिलेशन को देख लिया, नाउ अब इंडिया और इसराइल के रिलेशन को भी देखेंगे। तो हाल ही में पंद्रहवीं जॉइंट वर्किंग ग्रुप मीटिंग हुई है बायलैटरल डिफेंस कोऑपरेशन को लेकर इंडिया और इसराइल के बीच में। दोनों ने मिलकर एग्री किया है कि हम एक टास्क फोर्स को बनाएंगे और यहाँ पर जो फोर्स है ये इसके मदद से दोनों कंट्रीज मिलकर कोऑपरेट करने वाली हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पहले मैप दिखा देता हूँ। ये है इंडिया का मैप और इंडिया के कंपैरिजन में आपको इसराइल यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। दोनों कंट्रीज़ का जो रिलेशन है डिफेंस के मामले में वो काफ़ी पहले से ही अच्छे हैं, लेकिन अब यहाँ पर इसको और ज़्यादा मजबूत करने के ऊपर फोकस रखा गया है। नाउ जो ये जॉइंट वर्किंग ग्रुप होगा ये एक अपेक्स बॉडी है, एक उच्च लेवल की बॉडी है। यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ की डिफेंस मिनिस्ट्रीज आपस में कोऑपरेट करके काम करने वाली हैं। देन उसके बाद यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ का बीच में एक तरीके से सर्विस लेवल स्टाफ टॉक भी हुआ करेगी, बातचीत भी हुआ करेगी आने वाले टाइम के अंदर। प्लस यहाँ पर इंडिया और इसराइल के डिफेंस कोऑपरेशन की बात करें उसका बैकग्राउंड क्या है। बैकग्राउंड यहाँ पर आप देख पाओगे।
जो इंडिया चाइना वॉर हुई थी 1962 के अंदर, तब से यहाँ पर इनके रिलेशनशिप काफ़ी हद तक स्ट्रांग हो चुके थे, क्योंकि उस टाइम पर इसराइल ने हम लोग को काफ़ी सपोर्ट किया था। 1967 1965 के आसपास इसराइल ने हम लोग को M fifty eight, one sixty M M mortar ammunition ये सारे वेपन्स दिए थे, भारत को प्रोवाइड करवाए थे अगेंस्ट द पाकिस्तान। उसके बाद यहाँ पर कुछ कंट्रीज ने मिलकर भारत के पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट को क्रिटिसाइज किया। आपको मालूम होगा भारत ने एक पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट किया था, उसको लेकर सारी कंट्रीज अगेंस्ट में हो गई थी भारत की, लेकिन इसराइल एक ऐसी कंट्री था जिसने भारत के अगेंस्ट में नहीं गया था, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद उसके बाद से लगातार इंडिया और इसराइल के जो आर्म्स ट्रेड है वो लगातार ग्रो होते हुए चले गए। हम लोगों ने इसराइल से बहुत कुछ परचेज किया है आज के टाइम पर। अब दोनों कंट्रीज़ का मिलकर फोकस यह है कि हम लोग ये कोऑपरेशन तो करें ही करें, डिफेंस कोऑपरेशन के साथ साथ स्पेस सेक्टर में काम करें, जो आतंकवाद है उससे लड़ें, साइबर सिक्योरिटी के ऊपर काम करें। तो मेन फोकस आज के टाइम पर हम लोग ये रख रहे हैं। भारत एक एक सबसे बड़ा इंपोर्टर रह चुका है, आपको मालूम होना चाहिए 2017 के अंदर इसराइल से हम लोगों ने लगभग 715 मिलियन यूएस डॉलर्स तक का जो आर्म्स है, जो भी डिफेंस इक्विपमेंट्स है उसको परचेज किया है। फॉर एग्जांपल पहले तो हमने ड्रोन्स परचेज किया है, कौन कौन से सर्चर को परचेज किया है, हर्मिस 900 को, हेरॉन को, ये अलग अलग ड्रोन्स परचेज करे गए हैं। एयर डिफेंस सिस्टम की बात करें तो जो बाराक है, बाराक एक सरफेस टू एयर मिसाइल है, इसको हमने परचेज किया है। ये सारी चीज़ें इसराइल से खरीदी गई हैं, ये आपको ध्यान रखना है। मिसाइल के मामले में एक इसमा एक मिसाइल का नाम है स्पाइक, देन उसके बाद क्रिस्टल मेज। यहाँ पे आप सिर्फ नाम नाम ध्यान रख सकते हो, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं जाना है। सेंसर की बात करें तो search track and guidance radar हो गया, फाल्कन हो गया, तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो हमने इसराइल से परचेज करी हैं। इन दोनों का इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस पहला यह है कि भारत को काफ़ी मदद मिलेगी, क्योंकि भारत के आसपास जितनी भी नेबरिंग कंट्रीज है वो भारत के अगेंस्ट में ही आपको देखने को मिलेगा। For example China, Pakistan, Afghanistan, तो कहीं ना कहीं इनसे भारत को काफ़ी बड़ा नुकसान है, तो भारत को सपोर्ट मिलेगा इससे अगर भारत का डिफेंस सिस्टम अच्छा होता है तो। प्लस इसराइल और इंडिया दोनों मिलकर जॉइंट वेंचर के ऊपर भी काफ़ी फोकस रखने वाले हैं। दोनों कंट्रीज मिलकर काफ़ी चीज़ों को बनाने वाली हैं साथ में मिलकर, तो यहाँ पर इससे मेक इन इंडिया को सपोर्ट मिलेगा। प्लस इसराइल एक ट्रस्टेड सप्लायर है, क्योंकि इसराइल ने हमें शुरू से ही सपोर्ट किया है, तो एक ट्रस्टेड सप्लायर के तौर पर आप लोग देख सकते हो। Now way forward की बात करें तो आने वाले टाइम पर इंडिया, इसराइल और ये क्या कर सकते हैं, ये यूएस को भी अपने अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये तीनों कंट्री अपने आप का एक ट्रायंगल बना सकते हैं। इस ट्रायंगल के अंदर काफ़ी सारे बेनिफिट्स और भी मिल सकते हैं, ऐसा बताया गया। देन उसके बाद ज्वाइंट वेंचर को और बढ़ा सकते हैं, मतलब दोनों कंट्रीज मिलकर और भी बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स को बना सकते हैं। देन उसके बाद अगला आर्टिकल बात करता है एक्सीडेंटल डेथ एंड सुसाइड्स के बारे में। तो हाल ही में NCRB, national crime records bureau को एक डेटा आया है। एनसीआरबी क्या है? तो एनसीआरबी का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है। ये हर साल इस प्रकार का डेटा पब्लिश करता है कि भारत में कितना क्राइम हुआ है, कौन कौन से कैटेगरी का क्राइम हुआ है। नाउ अब इसने डेटा पब्लिश किया है सुसाइड को लेकर, तो अलग अलग कैटेगरीज के अंदर सुसाइड हुई है, चाहे वो डेथ, अगर हम बात करें स्टूडेंट्स ने काफ़ी सुसाइड करी है, सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन ने करी है, रिटायर्ड पर्सन ने करी है, प्लस यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो एक्सीडेंट की वजह से यहाँ पर उनकी डेथ हुई है, ठीक है। तो एक्सीडेंट की जो वजह से डेथ हुई है वो तो कम हुई है, लेकिन अदर कॉजेज़ की वजह से डेथ है वो इंक्रीज हुई है। यहाँ पर आप देख पाओगे जो रोजाना कमा के खाने वाले लोग हैं, डेली वेज अर्नर, उनकी डेथ यहाँ पर साल 2020 के अंदर काफ़ी बड़ी है। ऑरेंज वाली पट्टी साल 2020 की है और ये नीली वाली पट्टी साल 2019 की है। तो डेली वेज अर्नर यहाँ पर 2020 के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले। हाउस वाइफ्स की बात करें तो उन्होंने भी काफ़ी सुसाइड करी है, कुछ और लोग हैं उन्होंने भी काफ़ी सुसाइड करी है। तो सुसाइड यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर राज्य की बात करें कौन कौन से राज्यों के अंदर सबसे ज़्यादा सुसाइड हुई है, तो महाराष्ट्र टॉप पर है। महाराष्ट्र के बाद कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, ये सारे स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे। रीज़न क्या है? रीज़न है गरीबी, गरीबी के बाद बेरोजगारी, बेरोजगारी के बाद बहुत सारे लोग अल्कोहल एडिक्शन में थे और फिर उसके बाद काफ़ी बीमारी हुई है या फिर कोई फैमिली प्रॉब्लम्स देखने को मिली है, उसकी वजह से इन्होंने सुसाइड किया है। प्लस आपका क्वेश्चन होगा क्या भारत यहाँ पर सुसाइड को रोकने के लिए कुछ काम नहीं करता? तो देखो भारत आज के टाइम पर अलग अलग इनिशिएटिव चलाता है, जैसे कि मेंटल हेल्थ केयर हो गया, ये एक्ट है हमारे पास जहाँ पर लोगों को हेल्थ केयर सर्विस दी जाती है, लोगों को यहाँ पर एक तरीके से सपोर्ट किया जाता है। उसके बाद किरण प्रोग्राम हो गया, यहाँ पर भी हम लोग ऐसे लोगों को सपोर्ट करते हैं जिनके सुसाइडल थॉट आ रहे हैं, जो सुसाइड करना चाहते हैं, एंजाइटी है, परेशानी हो रही है, स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, उनसे कॉन्टेक्ट करके उनको मेंटल हेल्थ सपोर्ट दिया जाता है। उसके बाद मनोदर्पण इनिशिएटिव है, ये भी एक इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का। हम लोग फोकस करते हैं यहाँ पर साइकोलॉजिकल सपोर्ट के ऊपर कि बच्चों को या फिर फैमिली मेम्बर्स को या फिर टीचर्स को उनकी मेंटल हेल्थ को सपोर्ट किया जाए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल चर्चा में था जो एमजी नरेगा है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, इसके अंदर जो फंड यानी जो पैसा दिया जाता है और उस पैसे के अंदर काफ़ी कमी पड़ गई है। तो ये एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था कि केंद्र सरकार ने यहाँ पर बताया कि जो एमजी नरेगा स्कीम है इसके अंदर पैसे की कमी पड़ चुकी है, अकाल पड़ चुका है। और यहाँ पर रीज़न ये बताया जो भी राज्यों को पैसा दिया गया था उन्होंने सब पैसा खत्म कर दिया है। आप देख पाओगे जो ब्लैक वाले पोर्शन है ये बताया गया है इन्होंने 100% से ज़्यादा अपना अमाउंट यूज़ कर लिया है। रेड वाले पोर्शन वाले एरियाज यहाँ पर इन्होंने 90 से 100% तक जो है अमाउंट यूज़ कर लिया है। तो आप देख पाओगे मतलब इन्होंने काफ़ी सारा अमाउंट यूज़ किया है ऐसा बताया गया। इनफैक्ट इस स्कीम के अंदर जो टोटल अमाउंट है जितना इसका बजट था उससे ज़्यादा यूज़ कर लिया गया है। ये स्कीम नेगेटिव में जा चुकी है। अब यहाँ पर इसको सपोर्ट देने के लिए हाल ही में हमारी सरकार ने पचास हज़ार करोड़ रुपए और अनाउंस कर दिए गए हैं कि यहाँ पर हम लोग इतना पैसा और ज़्यादा देने वाले हैं इस स्कीम के अंदर। तो इस स्कीम को डूबने से बचाया गया। अब ये स्कीम क्या है इसके बारे में बात करते हैं। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, इसको हम लोग पहले national rural employment guarantee act भी बोलते थे। 2005 में इसको पास किया गया। एक demand driven wage employment scheme है, ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर में आती है। इसका मेन फोकस होता है कि हम लोग लगभग हर एक जो मजदूर है उसको हम लोग 100 दिन से ज़्यादा काम प्रोवाइड करवा सके, 100 दिन का काम दे सके। आप 100 दिन का गारंटीड अगर दे, काम देंगे तो उसके मदद से वो यहाँ पर पैसा कमा सकेगा और उससे हमारी इकॉनमी वगैरह भी जनरेट हो, होती हुई नजर आएगी।
दिक्कत क्या है इस स्कीम के अंदर? बहुत सारी दिक्कत है। सबसे पहली बात, जो ये मजदूरी दी जाती है वो बहुत कम दी जाती है। वेमेन और मैन के बीच में डिफरेंस कर दिया जाता है, मैन को ज़्यादा मजदूरी मिल रही है as compare to the women. Then उसके बाद यहाँ पर जो वेजेस होती है, जो मजदूरी होती है वो काफ़ी कम होती हैं। देन उसके बाद जो फंड है, यहाँ पर स्कीम के अंदर फंड भी खत्म हो जाता है, फंड सही से आता नहीं इस स्कीम के अंडर में, तो ये आप देख पाओगे। प्लस यहाँ पर जो ये मजदूरी दी जाती है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाता है, काफ़ी टाइम बाद यहाँ पर इनको ये पैसा मिलता है। तो यहाँ पर आपको फोकस रखना पड़ेगा कि देखो पहली बात तो आप इनको काम प्रोवाइड करवाओ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को काम नहीं मिल पाता है। अगर काम नहीं मिलता है तो क्या होता है, सरकार यहाँ पर कुछ अलाउंस दे देती है, कुछ पैसा प्रोवाइड करवा देती है उनको सपोर्ट करने के लिए। उसके बाद दूसरा सोल्यूशन यह है कि आपको स्कीम को और ज़्यादा मजबूत करना पड़ेगा। उसके बाद तीसरा ऑप्शन यह है कि आप लोग यहाँ पर जेंडर जो गैप है उसको ख़त्म करो, जो ह्यूमन सॉरी मैन और वीमेन के बीच में आपने गैप बना रखा है इसको आपको ख़त्म करना होगा। देन अगले आर्टिकल पर आएंगे। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है nation wide pneumococcal conjugate vaccine drive के बारे में। तो अभी यहाँ पे हाल ही में जो हमारे यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं, इन्होंने यहाँ पर न्यूमोकोकल 13 वैलेंट कॉन्जुगेट वैक्सीन को यहाँ पर लॉन्च कर दिया है। नाउ ये जो वैक्सीन है इसका मेन मकसद होगा जो निमोनिया है उसको ख़त्म किया जा सके। आज के टाइम पर लगभग पाँच साल से कम उम्र वाली बच्चों को बहुत ज़्यादा न्यूमोनिया होता है, उसकी वजह से डेथ वगैरह हमारी कंट्री में काफ़ी तेज़ी से बढ़ी हैं। तो उस वजह से इस वैक्सीन को लॉन्च किया गया, न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन। तो न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन क्या है, तो ये आप लोग को ध्यान रखना है। इसको प्रिपेयर किया गया है, इसके अंदर लगभग थर्टीन अलग अलग बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया देखने को मिलेगा, इनका इस्तेमाल किया गया है। ये वैक्सीन क्या करेगी, बच्चे के इम्यून सिस्टम को हेल्दी बनाएगी, इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा तो वो कोई सी बीमारी से लड़ पाएगा। कॉन्जुगेट का मतलब होता है कि अलग अलग दो कंपोनेंट्स को कंबाइन करके बनाया हो, उन दोनों को मिलाकर बनाया हो। नाउ क्वेश्चन यह है कि ये न्यूमोकोकल डिजीज क्या होती है। न्यूमोकोकल डिजीज के बारे में बात करें तो इसको निमोनिया ही एग्जैक्टली बोला जाता है, ठीक है। निमोनिया प्लस इसके बाद और भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं, लेकिन मेन जो है निमोनिया देखने को मिलता है। और बच्चों में खासकर सबसे ज़्यादा निमोनिया होता है। बच्चों के अलावा जो बहुत सारे एडल्ट्स होते हैं, बूढ़े लोग होते हैं, पैंसठ साल से ज़्यादा की उम्र होती है, उनको यहाँ पर ये न्यूमोनिया हो जाता है। इसके बारे में पता होना चाहिए। भारत की बात करें तो भारत के अंदर लगभग 16 परसेंट जो डेथ है बच्चों के अंदर वो न्यूमोनिया की वजह से ही होती हैं, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हमने डिस्कस किया था समुद्रयान मिशन के बारे में। तो अब ये आर्टिकल क्यों चर्चा में है, क्योंकि हाल ही में जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है उन्होंने इंडिया का पहला मैंड ओशन मिशन को लॉन्च कर दिया है, वो है समुद्रयान मिशन। इसको लॉन्च किया गया चेन्नई के अंदर। अब आप देख पाओगे क्या होगा, इसमें जो इंसान है उसको समुद्र के अंदर भेजा जाएगा ताकि वो इंसान समुद्र के अंदर रिसर्च कर सके और भी नई नई इन्फॉर्मेशन को निकाल सके। कैसे काम करेगा, तो ये व्हीकल यहाँ पर होने वाला है। इस व्हीकल का नाम है मत्स्य सिक्स थाउजेंड। सिक्स थाउजेंड क्या बोला गया, क्योंकि सिक्स थाउजेंड मीटर तक पानी के अंदर जाएगा और पानी के अंदर जाएगा और इसके अंदर लोग बैठे होंगे, एक पायलट होगा, दो साइंटिस्ट होंगे, वो लोग मिलकर रिसर्च करेंगे। इसके पास यहाँ पर इसी के अंदर एक रोबोट वाले हैंड होंगे। अगर कोई सैंपल कलेक्ट करना है तो इस रोबोटिक हैंड से वो सैंपल को कलेक्ट कर लिया जाएगा। ऐसा आप लोग देख पाओगे। कुछ इस प्रकार से वो मत्स्य सिक्स थाउजेंड देखने को मिलेगा। कैसे काम करेगा, ये जहाज़ होगा, जहाज़ के अंदर से, जहाज़ के थ्रू यहाँ पर हम लोग इस पूरे के पूरे व्हीकल को ड्रॉप करेंगे। ड्रॉप करने के बाद ये जो व्हीकल है, जो क्रू मेंबर होंगे उनके थ्रू नीचे ले जाया जाएगा, सी फ्लोर पर जाएंगे, लगभग आप कह सकते हो काफ़ी डीपली जा सकते हैं, 6000 मीटर नीचे तक जा सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर एक पायलट होगा, दो साइंटिस्ट होंगे, वो रिसर्च करेंगे, यहाँ पर रोबोट वाले हैंड भी होंगे जो कि यहाँ पर सैंपल को कलेक्ट करने में मदद करेंगे। तो इस प्रकार से समुद्रयान मिशन को आगे बढ़ाने की बात की गई है। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। लगभग ये लोग काफ़ी देर तक पानी में रह सकते हैं, 12 से 16 घंटे तक पानी के अंदर यहाँ पर रिसर्च और एनालिसिस कर सकते हैं, ऐसा बताया गया है। फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा हम लोग अपने ओशन मिशन को लेकर आगे बढ़ सकते हैं, हम लोग को बहुत सारी नई नई इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है और प्लस ओशन मिशन को बढ़ाने के लिए हमारी सरकार और भी बहुत सारे इनिशिएटिव को लेकर चलती है, वो सारे इनिशिएटिव्स के नाम आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। देन उसके बाद अगले आर्टिकल में बात की गई है संभव अवेयरनेस प्रोग्राम के बारे में। तो हाल ही में जो ministry of micro small medium enterprise है, जिसको हम एमएसएमई बोलते हैं, इसने ई national level awareness programme संभव को लॉन्च किया है। और यहाँ पर जो प्रोग्राम है इसमें क्या होगा, जो बहुत सारे बच्चे हैं अलग अलग कॉलेजेस से, आईटीआई से और भी बहुत सारे लोग हैं, उन सबको एंकरेज किया जाएगा कि आप लोग यहाँ पर एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ बढ़ो, एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आगे निकलो और जो भी एमएसएमई नए नए प्रोग्राम्स लेकर आएगा उन सारे प्रोग्राम्स के बारे में इन बच्चों को पढ़ाया जाएगा ताकि बच्चे एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ बढ़ें और बच्चे आने वाले टाइम पर कंट्री की ग्रोथ के ऊपर काम करें, ठीक है। और एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने के लिए हमारे पास और भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं जो कि आप लोग को यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, ठीक है, इनको रीड कर सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है protocol to prevent human trafficking. देखो मानव की तस्करी होती है, मानव की तस्करी को रोकने के लिए यहाँ पर जो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर 9 कंट्रीज हैं, इन्होंने मिलकर डिस्कशन किया है कि हम लोग ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने का मदद करेंगे, मतलब ह्यूमन ट्रैफिकिंग को कम करेंगे। और इस वजह से सारी कंट्री मिलकर आपस में आ चुकी हैं कि यहाँ पर मानव की तस्करी को रोका जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आज के टाइम पर एससीओ का करंट चेयर है तजिकिस्तान, इसके बारे में आप लोगों को ध्यान देना है। कितनी मेंबर्स इसके? 9 मेंबर्स हैं, ये आपको ध्यान देना है, जिसमें कि रशिया है, कजाकिस्तान है और किर्गिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, तजिकिस्तान है, इंडिया है, पाकिस्तान है और चाइना है। अब आपको ये तो 8 मेंबर है, हाँ मैं भी कह रहा हूँ 8 मेंबर है। हाल ही में एक मेंबर और जुड़ा है, वो है ईरान। तो आप लोगों को पता होना चाहिए। तो हाल ही में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ईरान एक नया मेंबर जुड़कर आया है, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन क्या है आपको मालूम चल गया। तो यहाँ पर एक पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है जिसमें 9 कंट्रीज़ हैं। इसकी शुरुआत काफ़ी पहले हो चुकी थी 2001 में ही। इंडिया और पाकिस्तान इसके मेंबर 2017 में बने थे। इसका हेडक्वार्टर चाइना के बीजिंग में है, ये आप ध्यान रख सकते हो। ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने की बातचीत की गई है। तो क्वेश्चन ये है कि सर ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्या होता है? देखो मानव का ट्रांसपोर्टेशन होता है, किसी भी व्यक्ति को इलीगल तरीके से सेल किया जा रहा है, देन उसके बाद उसको ज़बरदस्ती गुलामी के लिए ले जाया जा रहा है, ठीक है, या फिर उसको नौकर बनाने के लिए काम किया जा रहा है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ज़बरदस्ती से उसका एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है। तो यहाँ पर या फिर कभी कभी ऐसा होता है उसके ऑर्गन्स को निकाल दिया जाता है, ठीक है, उसको बेच दिया जाता है। तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने का यहाँ पर काम करेगी ये एससीओ।
एससीओ ने कुछ यहाँ पर डिस्कशन किया। इन्होंने बोला है कि हम कंट्रीज आपस में मिलकर जो भी इनका लेजिस्लेशन होगा, जो भी लॉज होगा, उसको आपस में एक्सचेंज करेंगी। प्लस यहाँ पर जो भी विक्टिम होगा जिसके रिगार्डिंग भी ट्रैफिकिंग देखने को मिलेगी उसको प्रोटेक्शन दिया जाएगा, उसको एक तरीके से असिस्टेंस मिलेगा, उसको बचाया जाएगा। प्लस यहाँ पर सारी कंट्रीज़ को ऊपर फोकस किया जाएगा जो भी डेवलपिंग कोऑपरेशन है, मतलब कि एक तरीके से सारी कंट्रीज से बोला जाएगा कि आपस में कोऑपरेशन को बढ़ाएं, अवेयरनेस फैलाएं, एजुकेशनल अवेयरनेस फैलाई जाए सभी लोगों के अंदर और यहाँ पर ह्यूमन ट्रैफिकिंग को कम से कम किया जा सके। उसके बाद भारत के अंदर इसी को लेकर बहुत सारे लॉज देखने को मिलते हैं ट्रैफिकिंग को कम करने के लिए, जैसे कि एक लॉ है इमोर्टल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट, दूसरा है आर्टिकल 23 और 24, ये है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन। उसके बाद और भी बहुत सारे एक्ट्स हैं जो कि हमारी भारत सरकार चलाती है ह्यूमन ट्रैफिकिंग को कम करने के लिए, ठीक है। आज के टाइम पर आप देख पाओगे क्या क्या लॉज है, मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता ही दिया है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको इस पिक्चर में भी देखने को मिल जाएगी जो कि अभी आप लोगों ने समझा। उसके बाद ग्लासगो ग्लेशियर एंटार्क्टिका, ये क्या है यहाँ पर हम लोग समझेंगे, ठीक है। अभी क्या हुआ, हाल ही में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 की मीटिंग हुई है ग्लासगो के अंदर, ये मीटिंग देखने को मिली है, ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर है, इसके बारे में आपको मालूम होगा। नाउ अभी यहाँ पर इस समिट के अंदर एक ग्लेशियर्स को नाम दे दिया गया है और उस ग्लेशियर का नाम है ग्लासगो ग्लेशियर। ये जो ग्लेशियर है, बर्फीला पहाड़ है, ये लगातार पिघल रहा है। उसी प्रकार से उसी के बाद इसको ग्लासगो का नाम दिया गया है। और यहाँ पर आप देख पाओगे इसी प्रकार से अलग अलग और ही बहुत सारी मीटिंग्स हुई हैं, जैसे Incheon, Paris, Stockholm, Bali, Kyoto protocol, हर एक अलग अलग मीटिंग हुई है। सब मीटिंग क्लाइमेट चेंज को लेकर हुई है कि कैसे हम लोग क्लाइमेट चेंज को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकते हैं खासकर। तो यहाँ पर अलग अलग जब मीटिंग हुई है तो यहाँ पर अलग अलग जो ग्लेशियर्स पिघल रहे थे एंटार्क्टिका वाले रीजन में, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये ऊपर एंटार्क्टिका वाला रीजन है, यहाँ पर बहुत सारे ग्लेशियर्स लगातार पिघल रहे थे, तो उनको अलग अलग नाम दे दिया गया है, समिट के ऊपर नाम दिया गया है। तो अभी यहाँ पर ग्लासगो का नाम दिया है एक एंटार्क्टिका को, तो आपको ध्यान रखना है ग्लासगो उस समिट को लेकर नाम रखा गया है, ठीक है। प्लस और ही बहुत सारे ग्लेशियर्स को नाम दिया गया है, जैसे कि स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के ऊपर एक ग्लेशियर को नाम दिया गया है। स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुआ था 1972 में, यहाँ पर यह भी क्लाइमेट चेंज को टैकल करने की बातचीत करता है। जितने भी कॉन्फ्रेंस या फिर समिट हुए हैं वो सब क्लाइमेट चेंज को टैकल करने की बातचीत करते हैं। वर्ल्ड क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस हो गया, जिनेवा के अंदर हुआ था, 1979 में स्टार्ट हुआ था। रियो समिट 1992 में स्टार्ट हुआ था। COP 1 Berlin Germany के अंदर स्टार्ट हुआ था। क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में स्टार्ट हुआ था। कोप 13 बाली इंडोनेशिया, ये एक तरीके से 2007 के अंदर स्टार्ट हुआ था। कोप 21 यहाँ पर 2015 के अंदर स्टार्ट हुआ है। कोप 26 यहाँ पर 2021 के अंदर है। इंक्योन यहाँ पर एक ग्रीन क्लाइमेट फंड है। तो इनके बेसिस पर अलग अलग यहाँ पर ग्लेशियर्स को नाम दिया गया है, आप लोग ये देख सकते हो। लगातार ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, इस वजह से ये अलग अलग इनको नाम प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में हमने एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में जाना था जिनका नाम था पसुमपन मुथुरामलिंगा थेवार, ठीक है। ये न्यूज़ में क्यों थे, क्योंकि हाल ही में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने यहाँ पर इनको श्रद्धांजलि पे करी, क्योंकि अभी यहाँ पर इनकी एक एक तरीके से थेवार जयंती को सेलिब्रेट किया गया है, ठीक है। हम लोग हर साल 30 अक्टूबर को इनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करते हैं। अपने आप में एक इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। इनका जन्म हुआ था 30 अक्टूबर 1908 में, कहाँ पर? तमिलनाडु के डिस्ट्रिक्ट में, वो डिस्ट्रिक्ट है रामनाथपुरम। अब यहाँ पर इनके बारे में बात करें तो एक तरीके से इनको पूजा जाता था, बहुत सारे लोग इनको इनकी पूजा भी करते थे और आज के टाइम पर जब इनकी जयंती को सेलिब्रेट करते हैं तो बहुत सारे लोग यहाँ पर सेलिब्रेशन करते हैं, इनकी पूजा वगैरह भी करते हैं, तो ये बताया जाता है। प्लस सुभाष चंद्र बोस जी के साथ इनका बहुत बड़ा कनेक्शन था, क्योंकि यहाँ पर एक सोशलिस्ट होने के साथ साथ यहाँ पर क्या था कि एक तरीके से ये जो हमारे थेवार जी हैं, इन्होंने नेशनल डिप्यूटी चेयरमैन की तरह सर्व किया ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक में। ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक एक पॉलिटिकल पार्टी थी जो कि सुभाष चंद्र बोस जी ने बनाई थी, आपको मालूम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस पार्टी के अंदर ये तीन बार इलेक्ट होकर निकल कर आए थे थेवार जी। उसके बाद थेवार जी ने टेम्पल एंट्री मूवमेंट को चलाया था ताकि लोगों को टेम्पल एंट्री मिल सके। मंदिर में दलित लोगों को एंट्री नहीं मिलती थी पहले, तो इसको अलाउ किया गया। देन उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे दलित लोगों को मीनाक्षी टेम्पल के अंदर एंट्री दिलाई गई, तो इनके थ्रू काफ़ी सारे काम किए गए। उसके बाद यहाँ पर इनकी डेथ होती है 30 अक्टूबर 1963 में, काफ़ी कुछ बीमारी हो गई थी, देन उसके बाद इनकी डेथ हो जाती है। प्लस यहाँ पर इन्होंने प्रोटेस्ट किया था बहुत सारे लोगों के थ्रू, यहाँ पर इन्होंने प्रोटेस्ट किया कि देखो यहाँ पर क्या हो रहा था, बहुत सारे जो एक तरीके से लोग थे, ठीक है, इनकी कम्युनिटी के ही लोग थे जो कि इनको सपोर्ट करते थे, तो इनकी कम्युनिटी के लोगों को काफ़ी हद तक अरेस्ट किया जा रहा था, क्रिमिनल ट्राइब एक्ट के अंडर में लेकर आया जा रहा था। तो यहाँ पर इस क्रिमिनल ट्राइब एक्ट के अंदर में इन्होंने प्रोटेस्ट किया इसके अगेंस्ट में, और फिर उसके बाद इस एक्ट को हटवाने में भी यहाँ पर कामयाब रहे। और उसके बाद मैंने आपको बताया ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के बारे में, तो ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक एक पॉलिटिकल पार्टी थी, इसको बनाया गया था 1939 में हमारे सुभाष चंद्र बोस जी के थ्रू, और इसी पार्टी के अंदर तीन बार एज अ इलेक्टेड इलेक्ट किए गए थे थेवार जी, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और ये पार्टी एक टाइम पर खत्म हो गई थी, लेकिन उसके बाद वापस से इस पार्टी को री एस्टेब्लिश किया गया है हमारे भारत के इंडिपेंडेंस के बाद, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। नाउ इस यहाँ पर हम करते हैं लेक्चर को समाप्त, क्योंकि इसके बाद लगभग दो से तीन आर्टिकल और रह गए हैं, दो आर्टिकल रह गए हैं बेसिकली, वो भी ऑफशोर पेट्रोलिंग वेसल को है, समुद्रयान मिशन को लेकर हैं, वो मैंने आपको अभी ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर इस लेक्चर को करते हैं समाप्त, आपका रिवीजन हो चुका है, प्लस कल के कुछ आर्टिकल रह गए हैं, वो आपका मंडे में रिवीजन होता ही है बेसिस पर, तो मतलब आपके ज़्यादातर जो मेन इश्यूज़ है वो कवर हो चुके हैं इस वीडियो के अंदर। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा था पहले वाले तो इस वीडियो को देख लेना, आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहीं पर क्लियर हो जाने वाली हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।